आज हम बना रहे हैं matar paneer ki sabji जो सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है और बनाने का तरीका भी बहुत ही आसान होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी ये रेसिपी। तो सबसे पहले एक ग्राइंडर जार के अंदर टमाटर डाल देंगे, दो कटे हुए प्याज, दो कटे हुए टमाटर, लहसुन की कलियाँ, दो कटी हुई हरी मिर्ची डाल के एक फ़ाइन सा पेस्ट तैयार करना है। फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है बिल्कुल सिंपल है और बिना टाइम वेस्ट किए हुए तैयार होने वाली है। तो सबसे पहले कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे तेल। पेस्ट हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद में मैं इसके अंदर डाल देती हूँ दो से तीन तेज पत्ते, जिनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है जब भी हम कोई स्पेशल सब्जी बनाते हैं। इसी के साथ आधी छोटी चम्मच जीरा भी डाल दिया है और इनको थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन होने देते हैं। तो ये देखिए, तो जो तेज़ पत्ते हैं वो भी काफ़ी अच्छे से पक रहे हैं और जीरा भी काफ़ी अच्छे से ब्राउन होने वाला है। तो इन दोनों को पकने के बाद में हमने जो पेस्ट बनाया था प्याज का, टमाटर का, हरी मिर्ची का और लहसुन का, वो डाल देंगे। फ्रेंड्स, जब भी matar paneer ki sabji बनाते हैं तो जब आप है ना ये पेस्ट बना के डाल देना, इससे क्या होगा, एक तो टाइम बचेगा आपका और एक आपकी सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, बिल्कुल वैसी ही बनेगी जैसे हम शादियों में, पार्टियों में खाते हैं या फिर रेस्टोरेंट में खाते हैं। तो बस हमने यहाँ पे ग्रेवी को पका लेना है, प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची, लहसुन को अच्छे से पका लेना है ऑयल के अंदर। और ये देखिए काफ़ी अच्छे से इसमें बबल भी आने लग गए हैं, आप देख पा रहे होंगे, और काफ़ी अच्छे से हमारी ग्रेवी पक रही है। इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और नमक भी डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, मतलब कि यहाँ पे सभी मसाले एम में ऐड करने हैं। लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे एक छोटी वाली चम्मच के करीब और एक छोटी वाली चम्मच के करीब डालेंगे धनिया पाउडर और कर देंगे सभी मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स। फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अब हम डालेंगे इसके अंदर मटर, और मटर डालने के बाद में इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और आधा गिलास के करीब इसके अंदर पानी भी डाल देंगे, क्योंकि हमें जितनी भी ग्रेवी चाहिए वो हमें अभी ही इसके अंदर ऐड कर देना है पानी, जिससे क्या होगा, एक तो मटर पक जाएंगे और एक जो पानी है वो अच्छे से मसालों के साथ मिल जाएगा, क्योंकि paneer डालने के बाद में हमें पानी नहीं डालना इसके अंदर। तो बस हम हमारी जो ग्रेवी है वो काफ़ी अच्छे से पक चुकी है, काफ़ी अच्छे से इसमें कलर भी आ चुका है और मटर भी काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं। अब हमें डाल देना है इसके अंदर paneer और paneer को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हमें पानी नहीं ऐड करना है और paneer को भी थोड़ी ही देर पकाना है, सिर्फ इतनी ही देर पकाना है कि मसाले अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएं paneer के अंदर। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से इसमें उबाल आ चुका है और paneer के अंदर भी मसाले चले गए हैं और बहुत ही शानदार और मज़ेदार सी गजब की फ्रेंड्स हमारी paneer ki sabji बनके तैयार हो चुकी है। paneer ki sabji सबको बहुत पसंद होती है, बच्चों को भी बहुत अच्छी लगती है और बड़ों को भी बहुत ही पसंद होती है। तो ये देखिए हमारी मटर पनीर काफ़ी अच्छी सी बनके तैयार हो चुकी है, बिल्कुल paneer काफ़ी अच्छी सी बनके तैयार हो चुकी है, बिल्कुल वैसे ही इसमें खुशबू आ रही है। तो बस तैयार है आज की हमारी ये रेसिपी। यहाँ पे गैस का फ्लेम हमें कर देना है ऑफ। इसके ऊपर डाल दिया मैंने खूब सारा हरा धनिया, जिसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये देखिए हरा धनिया मैंने बहुत सारा डाल दिया है और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहो तो मटर पनीर वाला जो मसाला आता है या फिर गरम मसाला आता है वो भी डाल सकते हो, बट मैंने यहाँ पे क्या किया था, पहले जो तेज़ पत्ते डाले थे ना, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ चुका है हमारी सब्जी के अंदर। तो बस तैयार है हमारी आज की ये सब्जी, बहुत ही शानदार और बहुत ही गजब की। ऊपर से ढक्कन लगा देंगे ताकि जो हरे धनिया का फ्लेवर है ना वो पूरी सब्जी के अंदर हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी हमारी सब्जी यहाँ पे बन के तैयार भी हो चुकी है। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है और बनाने का तरीका तो आपने देखा ही है, बहुत ही आसान है। और ये देखिए आपको दिखा देती हूँ कितनी डिफरेंट और कितनी यूनिक तरीके से हमारी सब्जी बन के तैयार हो चुकी है। तो बस अब हमें इसको अलग बर्तन में निकाल देना है। तैयार की है आज की हमारी ये बहुत ही स्पेशल सी, चटपटी सी और बहुत ही स्पाइसी सी, मज़ेदार सी, टेस्टी सी, जितनी तारीफ़ करो उतनी कम है। शानदार सब्जी बनके तैयार हुई है। झटपट तरीके से सिर्फ पाँच से छः मिनट के अंदर ये सब्जी बनके तैयार हो जाती है। बहुत अच्छी बनी है, आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना। मटर पनीर की सब्ज़ी सबको पसंद होती है, लेकिन बनाना बड़ा झंझट लगता है। तो शायद इस रेसिपी को देखने के बाद में आपको कोई झंझट नहीं लगेगा, बहुत अच्छी लगेगी, सबको पसंद भी आएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी शानदार हमारी सब्जी बनके तैयार हुई है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।